Next question. Question says two parallel long wires carry current I1 and I2 और हमें दिया हुआ है कि I1 की वैल्यू I2 से ज़्यादा है। Uh, when the current are in same direction, the magnetic field at a point midway between them, uh, between the wire is 10 microtesla. Uh, next scenario, if the direction of I, I2 is reversed, आपने I2 की डायरेक्शन रिवर्स कर दी, फील्ड बिकम्स 30 माइक्रोटेस्ला। सवाल है I1 I2 का रेशियो बताओ ना, सिंपल सवाल है। Uh, इसको ऐसे देखना, सिनेरियो आपका ये है कि ये आपकी एक लॉन्ग इन्फानाइट वायर, uh, इसमें करंट I1 है, ये आपकी दूसरी इन्फानाइट वायर ऐसे, और इसमें करंट आपका I2 है, और यहाँ मिडवे जब आपने पहली बार इस, इसका करंट का डायरेक्शन हमने सेम रखा हुआ है, मिडवे लेट से इसका डिस्टेंस यहाँ से आर, यहाँ से डिस्टेंस आर है। इस सिनेरियो में हमने यहाँ पे नेट magnetic field जो इसको नोटिस किया, बी वन नाम दे रहे थे, बी वन नेट, उसकी वैल्यू आई टेन माइक्रो टेस्ला। उसके बाद हमने आई टू की डायरेक्शन बदल दी, ठीक है। सो डायरेक्शन बदलने के लिए नया डायग्राम बनाने की बजाय लेट से मैं इसी जगह पे दूसरा डायग्राम मैंने ऐसे बना दिया। उस सिनेरियो में बी टू की जो आपकी वैल्यू आई इसी जगह पे आर आर का डिस्टेंस है, उसकी वैल्यू आ गई थर्टी माइक्रो। तो ये सेम वायर को मैंने दोबारा बनाया, दो बार डायग्राम बनाने की बजाय वी कैन इमेजिन ये वाली यही वायर है, अपोजिट डायरेक्शन में करंट है, सेकेंड टाइम में आपकी थर्टी माइक्रो टेस्ला फील्ड आ गई। अब हमें यहाँ पे I one I to का रेशो बताना है। नाउ ये बात अपने को पता है कि अगर आपकी इन्फानाइट वायर है उसकी वजह से लेट से आर डिस्टेंस पे अगर आप magnetic field देखेंगे तो यहाँ पे magnetic field की जो वैल्यू आती है उसको हम लिखते हैं this will be equal to mu naught divided by two pi R I one, ये आपकी वैल्यू हो जाएगी। और अगर यहाँ पे डायरेक्शन देखेंगे तो इस वाले वजह I one की वजह से जो आपकी वैल्यू magnetic field आएगी वो इनसाइड होएगी, आई टू की वजह से आउटसाइड होएगी। तो एक्चुअली जब सेम डायरेक्शन में करंट है तो एक्चुअली दोनों सब्ट्रैक्ट हो रही हैं, यानी कि आपका ये जो फाइनल रिजल्ट है उसको हम लिख सकते हैं B will be equal to इसकी वजह से magnetic field माइनस उसकी वजह से magnetic field. Now mu naught divide by two pi R common आ जाएगा बिकॉज दोनों का ही डिस्टेंस आर है। सो आप इसको लिखेंगे बी यानी कि ten micro will be equal to mu naught divided by two pi R और ये हो गया I one minus I two. मैंने एक स्टेप स्किप कर दिया, आई होप ये आपके लिए आपको समझ में आई बात। ये लेट से इक्वेशन वन हो गई, ठीक है। तो ये आपकी नेट magnetic field आ गई जिसकी वैल्यू टेन माइक्रो टेस्ला है। सेकेंड सिनेरियो में जब आपका करंट I one का इस डायरेक्शन में है तो magnetic field आपकी इनसाइड हुई, करंट जब इसका इस डायरेक्शन में वायर का तो यहाँ पे आपकी magnetic field फिर इनसाइड होगी, तो दोनों इस बार ऐड हो जाएंगी। तो इस वजह से अब हम लिख सकते हैं यहाँ पे सेकंड सिनेरियो में आपका बी टू जो है, ये बी वन था, B two that will be equal to thirty micro tesla will be equal to mu naught divided by ये हो गया आपका टू पाई आर, ये हो जाएगा I one plus I two. ये let's call this equation number two. Now अब अगर हम यहाँ पे इन दोनों को पकड़ के डिवाइड कर दें तो आपका mu naught by two pi R इसकी सुपारी हो जाएगी। तो लेफ्ट हैंड साइड बचेगा ten micro divide by thirty micro, यानी कि ये बन गया आपका one by three will be equal to ये आ गया आपका I one, ऊपर माइनस रहेगा, माइनस आई टू, divided by I one plus I two. Now componendo dividendo अगर आता है तो एक स्टेप आपका बच जाएगा, अदरवाइज क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो इसको इधर लेके आएंगे, ये बनेगा आपका I one plus I two will be equal to three I one minus three I two. Now I two वाली टर्म इधर ले आते हैं, I one उधर ले आते हैं, सो ये बचा आपका four I two will be equal to two I one. Now अगर इसको डिवाइड कर देंगे I one by I two का रेशो, तो ये आ गया two by one is equal to I one divided by I two. तो ये आपका I one divide by I two का रेशो हो गया two is to one, that means option three जो है two, uh, is to one, that would be the right answer.